अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे जयपुरी कोरमे की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम देग स्टाइल, और इसको बनाएंगे बड़े के गोश्त के साथ। अगर आपने ये jaipuri korma नहीं खाया तो समझिए कुछ नहीं खाया, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है एक किलो गोश्त। ये बड़े का गोश्त है, अच्छे से हमने इसको क्लीन कर लिया है। अब एक हांडी रखेंगे और इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो 200 ग्राम यहाँ पर मैं तेल डाल रही हूँ और इसको कर लेंगे हम गरम। उसके बाद यहाँ पर हमने लिए हैं प्याज, 250 ग्राम हमने प्याज लिए हैं, इसको स्लाइसेस में बारीक बारीक सा कट कर लिया। प्याज ऐड कर देंगे। अब प्याज़ों को देखिए यहाँ पर हमने गोल्डन फ्राई नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा फ्राई करना है। बस हल्का सा कलर चेंज हो जाए ना, इस तरह से बादामी सा कलर आ जाए, ऐसा हमें चाहिए प्याज, क्योंकि जो जयपुरी कोरमे में प्याज को फ्राई कर कर नहीं बनाया जाता है। अब इसमें जाएंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पर हमने एक जावित्री का फूल लिया है, छः लौंग, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, वन टीस्पून काली मिर्च, दो बड़ी इलायची और छः से सात हरी इलायची और दो तेज़ पत्ते ऐड कर देंगे। अब मसालों को डालकर भी हल्का सा हम यहाँ पर क्रैकल कर लेंगे ताकि एकदम अच्छी खुशबू आ जाए मसालों की यहाँ पर प्याज के अंदर। तो देखिए मसाले हमारे यहाँ पर चटक चुके हैं, तो इसमें डालेंगे हम गोश्त। तो गोश्त डाल देंगे। और आपके यहाँ अगर आप जयपुर से हैं तो आपके यहाँ किस तरह से ये korma बनाया जाता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। तो देखिए यहाँ पर अब गोश्त को हमें भूनना है। ये देखिए पाँच से छः मिनट खूब अच्छे से हाई फ्लेम पर हमने गोश्त को भून लिया है। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, तो खूब अच्छे से इस तरह से भून लीजिएगा। और अब इसमें डालेंगे हम नमक। तो यहाँ पर मैं देखिए साबुत नमक डाल रही हूँ, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। अगर आप पिसा हुआ ले रहे हैं तो दो छोटे चम्मच यहाँ पर नमक ऐड कर लीजिएगा। और अद लहसुन का पेस्ट डालेंगे हम दो बड़े चम्मच इन टू टेबल स्पून यहाँ पर हमने लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया। अब गोश्त को हमें फिर से भूनना है लहसुन डालकर पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर। तो देखिए हमने लहसुन डालकर भी खूब अच्छे से भून लिया, उसका कच्चापन भी यहाँ पर निकल जाना चाहिए। स्टेप बाय स्टेप हम इसको सभी मसाले वगैरह डालते जाएंगे और भूनते जाएंगे। इसका मेन फोकस है भुनाई पर रखिए आप। तो देखिए यहाँ पर भून लिया हमने। उसके बाद हल्दी पाउडर ऐड करना है एक छोटा चम्मच। तो वन टीस्पून यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड कर दिया। और जितने भी इंग्रेडिएंट इस रेसिपी में मैं यूज़ करूँगी ना, वो लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप चेक कर लीजिएगा। तो देखिए हल्दी डालकर भी दो से तीन मिनट हमने भून लिया। ये देखिए खूब अच्छा सा इसमें कलर आ चुका है, अभी अभी से ही माशाल्लाह खूब अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। तो देखिए अब डालेंगे हम दही। तो मैं यहाँ पर 250 ग्राम ही दही ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं है और फ्रेश दही है। तो यहाँ पर दही को फेंट कर लिया है, तो दही ऐड कर देंगे। अब दही को डालकर भी हमें भूनना है।
तो देखिए यहाँ पर आप इसको अच्छे से खुले बर्तन में ही हमें अभी भूनना है, सभी चीज़ें ढकना नहीं है। तो देखिए हाई फ्लेम पर ही सभी चीज़ें हम भूनते जाएंगे, डालते जाएंगे और भूनते जाएंगे। ये देखिए खूब अच्छे से दही डालकर भी हमने भून लिया है गोश्त को। और अब इसमें जाएंगे देखिए मसाले। तो यहाँ पर हम एक छोटा चम्मच पीली मिर्ची का पाउडर ऐड करेंगे, क्योंकि जयपुर की रेसिपी में पीली मिर्च पाउडर ज़रूर जाता है। पीली मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक छोटा चम्मच। एक छोटा चम्मच नॉर्मल जो तीखी वाली होती है वो लाल मिर्च डाल देंगे। अब ये देखिए मिर्ची वगैरह डालकर भी ना हम इसको एक से दो मिनट भूनेंगे। तो देखिए हमने एक से दो मिनट मिर्ची डालकर भी भून लिया है। अभी से देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत इसमें कलर आ गया है। तो बस अब देखिए यहाँ पर एक से दो मिनट भूनने के बाद अब इसमें जाएगा अदरक का पेस्ट। तो एक बड़ा चम्मच अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे, वन टेबल स्पून। अब अदरक का पेस्ट डालकर भी हम भूनेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो देखिए हमने यहाँ पर दो से तीन मिनट के लिए अदरक का पेस्ट डालकर भी भून लिया। और रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। अब यहाँ पर ऐड करेंगे हम धनिया पाउडर। तो फोर टेबल स्पून यानी चार बड़े चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। ये देखिए हमने यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड करने के बाद इसको भूनना है एक से दो मिनट के लिए। तो यहाँ पर हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे इसको। फ्लेम को यहाँ पर लो टू मीडियम करेंगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि इसमें थोड़ा सा थिक हो गया है, ये भुन नहीं रहा, तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा, तो ये अच्छे से भुन जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं हाफ कप के करीब पानी डाल रही हूँ। हाफ कप पानी डालकर एक बार इसको भून लेंगे ताकि जो हमने मसाले डाले हैं ना उसका कच्चापन निकल जाए। तो यहाँ पर खूब अच्छे से भून लेंगे पानी डालकर। तो ये देखिए गोश्त को हमने अच्छे से भून लिया है, ये खूब अच्छे से भुन चुका है। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही हमारे चैनल पर न्यू न्यू रेसिपी आती रहती हैं। अब देखिए गोश्त को गलने के लिए हम यहाँ पर डालेंगे पानी। तो मैं यहाँ पर दो गिलास पानी डाल रही हूँ, क्योंकि ये बड़े का गोश्त है और गलने में भी टाइम लगेगा, एक घंटा ले लेगा। ये खुले बर्तन में बना रहे हैं तो एक घंटा लगेगा गलने के लिए। तो दो गिलास पानी ऐड किया है। अगर आप प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो सिर्फ एक गिलास ही पानी ऐड कीजिएगा। अब कवर कर देंगे, एक उबाल आने देना है। कवर कर कर हमें हाई फ्लेम पर, उसके बाद फ्लेम को यहाँ पर लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। और आपको तो पता ही है लो फ्लेम पर अगर धीमी आंच पर पकाओ कोई भी चीज़ तो वो कितनी टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर हमने फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर दिया था और ये देखिए गोश्त यहाँ पर गल गया है। खोल कर देख लिया हमने, एक घंटे के लिए छोड़ा था पकने के लिए लो फ्लेम पर।
और गोश्त यहाँ पर गल चुका है 90% तक। ये देखिए, आप जितना गला हुआ खाना चाहते हैं उतना यहाँ पर इसको गला सकते हैं। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, मसाला भी इसका खूब दानेदार बनकर तैयार हुआ है। अब यहाँ पर डालेंगे ग्रेवी के लिए, यहाँ पर एक कप पानी डाल रही हूँ मैं। गर्म पानी का यूज़ कीजिएगा, सिर्फ एक कप ही हमने पानी डाला है। यहाँ पर जितनी ग्रेवी चाहते हैं आप इसमें रख सकते हैं। वैसे ग्रेवी वाला जो korma होता है वो पतला अच्छा नहीं लगता, तो इस तरह से भुना हुआ korma ही पसंद है मुझे। तो मैं यहाँ पर सिर्फ एक कप ही पानी डाल रही हूँ। अब आधा छोटे चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और एक छोटा चम्मच केवड़ा वाटर डाल देंगे। इससे बहुत अच्छा अच्छी खुशबू आएगी एकदम देग वाली। और यकीन मानिए एकदम देग वाला ये korma बनकर तैयार हुआ था। इसकी ग्रेवी तो बस आप खाएंगे तो इसके दीवाने हो जाएंगे, इतना टेस्टी बनता है। अब इसको कवर कर देंगे दम के लिए लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद यहाँ पर हमने खोल कर देख लिया। ये देखिए हमारा बेहतरीन सा दानेदार जयपुरी बड़े का korma बनकर तैयार हुआ है, एकदम खुशबू वाला देग स्टाइल। तो चलिए अब झटपट से सर्व कर लेते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपकी रेसिपी बहुत अच्छी बनेगी, ये गारंटी है मेरी। और बहुत ही फ्लेवरफुल है ये। तो यहाँ पर मैं आपको तोड़कर भी दिखाना चाहूँगी। गोश्त खूब अच्छे से टेंडर हुआ है और आप इसको सर्व कीजिए तंदूरी रोटी के साथ, क्योंकि korma का असली मज़ा तंदूरी रोटी के साथ ही है। ये देखिए गोश्त भी अच्छे से गल चुका है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।